Raksham आया Dalmiya Mansion बेस बदलकर। क्या Vedika पहचान जाएगी अपने बड़े बेटे को? बात हो रही है कलर शो Saavi Ki Savaari की, जिसमें व्यूअर्स को देखने मिल रहा है काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा। एक बेहद ही शॉकिंग ट्विस्ट में यूडी नित्यम से हिमेश के लिए प्रॉपर्टी का आधा हिस्सा मांगती है। क्या यूडी को घर छोड़कर जाने से रोकने के लिए नित्यम उनका ये डिमांड पूरा करेंगे? इसी के चलते शो के अपकमिंग एपिसोड होने वाला है काफी इंटरेस्टिंग, क्योंकि वो होने वाला है जो आज तक कभी नहीं हुआ, एक माँ और उसके बड़े बेटे का मिलन। Saavi जो Raksham को ढूंढने में अब तक सफल नहीं हो पाई है, Vedika से कहती है कि उन्हें Raksham के यादों की आहुति देना चाहिए। Saavi Vedika से Raksham का श्राद्ध करने के लिए सजेस्ट करती है, लेकिन Vedika पूछती है कि किसी भी जिंदा इंसान की श्राद्ध पूजा कैसे कर सकती है वो, क्योंकि उन्हें आज भी यकीन है कि उसका बेटा जिंदा है और वो एक दिन लौटकर जरूर आएगा। और Vedika का यकीन सच भी हो जाता है, क्योंकि Raksham एक डिलीवरी बॉय बनकर उनसे मिलने Dalmiya Mansion आता है। अब Vedika उसे पहचान पाएगी या नहीं, Raksham अपना परिचय देगा या नहीं, ये सब तो वक्त ही बताएगा। वेल, शो में आगे क्या होगा जानने के लिए देखते रहिए Saavi Ki Savaari, और शो से रिलेटेड और भी अपडेट्स के लिए GlitzVisionUSA को subscribe करना ना भूलें।
Hi, I'm Anagha Bhosle and y'all are watching us on GlitzVisionUSA.
Hi, this is Paras Kalnawat and you're watching us on GlitzVisionUSA.